अब दो है आज शुरू करने जा रहे है work power and energy सबसे पहले हम बात करते हैं बहुत छोटे class से आप पढ़ते जा रहे हैं वर्क आप जानते हैं कि जबंग किसी बाड़ी पर फोर्स लगाते हैं तो फोर्स लगा करके हम बाड़ी को displace करते हैं तो हम work करते हैं और work is equal to होता है force into displacement केवल displacement नहीं है displacement ये लिखा हुआ है in the direction of force in the direction of force यानि आपको हमने एक quintal का 100 kg का एक बोरा दे दिया मम्मी ने slope पर रख दिया कि छट पर चड़ा दो जाकर के और थोड़ी देर बाद आपने देखा कि बोरा नीचे बोरा उपर है आप नीचे बैटे हुए हैं तो यू आट अप्लाइंग दफोर्स यू आर गेटिंग दफ यू आर गेटिंग दवर्क तो वर्क होने के लिए जरूरी क्या है कि फोर्स लगे और डिस्प्रेश्मिन किदर होना चाहिए इन दर डिरेक्शन आप फोर्स होना चाहिए अब मान लिया माल लेते हैं कि अगर आप ने ये बोड़ी ली ऐसे और बोड़ी को आपको ऐसे फोर्स आपने लगाया ऐसे केसं बहुत आपने शुरुआत मिदो चोटे आप होते हैं बक्चे होते तो तो मार्क जाएंके तो वहino जब तक तक चलती रहती है पूरे राथ चलती है और से दिन खतम होजाते हैं सेकेंड टाइम सेल कोई निर्वाता 99 परसेंट नहीं डर्वाते फिर क्या करेंगे उसी में से स्चेथ करेंगे एक धागा बांदेंगे और बेटा दुसरे दिन धागे से खींच रहा है तो वही धागे से खींच रहा है और यह कार जा किदर रही है आगे की तरफ तो मैंने का वही कार आगे की तरफ गई और कार यहां पहुंच गई एस डिस्प्लेस्मेंट हुआ और थीटा एंगिल पर आपने फोर्स लगाया था ऐसे रसी पर क्या जिधर आपने फोर्स लगाया उदरी कार गई नहीं गई तो मेरी डिफिशन क्या गएथी फोर्स into displacement in the direction of फोर्स तो अगर जिधर ।बिस्प्लेस्मेंट हुआ है उदर का फोर्स का का म्पोनेंट क्या है F cos theta तो आपका work क्या होगा force यानि F cos theta into displacement तो यह हो गया Fs cos theta और vector में हमने पढ़ा है कि दो vector quantity अगर AB cos theta है तो उनको A.B लिखा जा सकता है यह force.displacement तो हम इस प्रकार से work को F.S लिखते है A.B नहीं पढ़ा आपने AB cos theta नहीं बहुत जादा recap नहीं लगाएंगे वहना बहुत जादा cap लगानी पड़ेगी दो vector quantity अगर cos उसका है हमने कहा था देखे समझे कि हमने रट पढ़ा है था हमने कहा vector क्या multiply नहीं होता है vector या तो same direction में हो तो multiply होगा या perpendicular हो तो जब A और B cos theta same direction में थे तो हमने कहा था AB cos theta that was A dot B जब A और B sin theta perpendicular थे तो हमने कहा multiply होगा AB sin theta that was A cross B तो वो dot में आपने पढ़ा है अब कुछ special cases लेते है special cases अगर special cases का मतलब यह जो theta है यह work को decide कर रहा है अगर theta if theta is 90 degree तो work कितना होगा 0 होगा एक कुली जब सर पे कोई बोज लेकर के चलता है तो बोज किदर के और काम करता है नीचे की तरब वो चलता किदर है सीधे तो बोज हैनि weight और displacement के बीच कितना angle है उसने work कितना किया आपने किताब ले रखी है अपने पास उसने का पैसा बोले का है का पैसा यह देखो वर्क जीरो है तो यह ध्यान रखना कहां पे आप बोल रहे हो वो उनका मस्क ने वो तो एक science है वो science कहता जिदर force लगा रहे हो भाया उधरी displacement करो आप force कहीं लगा रहे हो displacement कहीं करो नहीं चलेगा तो आप अगर वो कहेगा भई आप बोजा ऐसे ला दें तो क्या प्लेटवा में धश जाए हम तो वो work करता है muscular work वो जो पैसा हम देते हैं वो scientific work यह जो science वाला है उससे नहीं देते हैं वो muscular work होता है इसलिए वहाँ पैसा दे देना और यह गड़बर न करना अच्छा दूसरी बात अगर theta acute है acute बोले तो less than 90 तो w will be positive positive work का मतलब होता है you have done the work जो work आप करते हैं वो positive होता है ठीक है अभी करते हैं और कैसे करता भी मैं बता रहा हूँ तीसरी बात अगर theta greater than 90 है obtuse है तो cause 90 से बड़ी value क्या होती है minus तो work will be negative minus यानि वो work आपको obtain होता है आपने force ऐसे लगाया और जो बोजा है जो weight है वो आप की तरफ ऐसे धका मार रहा है तो displacement ऐसे कर रहे है और धका इधर लग रहा है तो theta कितना हो गया more than 90 degree तो वो work आप कहां कर रहे है work आपको obtain हो रहा है तो जो work obtain होता है वो कैसा होता है negative होता है तेकि दो तरीके से है जहाँ पर force आप attraction होता है वहाँ work आपको नहीं करना पड़ता वहाँ work आपको आपको नहीं करना पड़ता है वहाँ work आपको आपको नहीं करना पड़ता है जहाँ पर force आप attraction होगा वहाँ work आपको नहीं करना पड़ेगा वहाँ work अपने आप obtain हो जाएगा और जहां पर फोर्स आप रिपल्सन होगा वहां वर्क आपको करना पड़ेगा वो वर्क आपका पॉस्टी होगा कैसे हम दस मंजिल चड़के जाते हैं मॉल में तो हमको ग्रेविटी के अगेंस चलना पड़ता है तो को यहां थीटा से काम नहीं चलेगा थीटा नीचे हैं हम उपर जा रहे हैं ना एमजी किदर काम कर रहा है हम किदर जा रहे हैं कितना फोर्स लगा रहे हैं एमजी के बराबर ही तो लगा रहे हैं तो हम एक्शली फोर्स किदर लगा रहे हैं वह हम जा भी उपर रहे हमीर तो फोर्स लगा रहें भाई तो हम वर्क कर रहे हैं ना अब हम उपर गए और उपर से नीचे उतर के आना था हमने का कौन जीने से आए कौन लिफ्ट से आए हम वहीं से फांद गए पिकाज अर्थ इस लविग मी अर्थ मेरी माता है उसने मुझ तो थीटा क्या होगा अगर थीटा 90 दिग्री है तो वर्क 0 अगर कहीं पर आपने फोर्स लगाया बॉडी को दिस्प्लेस्ट आगर के वहीं पर लौट आए तो वर्क कितना हो गया जीने सर्कुलर पाद में गर बॉडी मूब करा रहे हो और बॉडी पूरा एक रोटेशन क कि हम जानते हैं ठीक है अब यूनिट की बात करते हैं फोर्स वर्क की यूनिट क्या होती है अब देखे हमने बताया था जो डाविंशन आप पड़ रहे थे बहुत चीजें होती ही जो आगे आई देजरे यूनिट ऑफ वर्क पता नहीं हम कोई चीज़ निकाल के दिखाएंगे बहुत जलबाजी में नहीं एक सुपर कंप्यूटर को भी टाइम लगता है देखें मैं यूनिट की बात करता हूं डबलू इस इकोल टू एक इंटू समनारा फार्मॉला था सुपर जिस्टम दी टरूप पढ़ा होगा आपने तो 밑ー नीमेटर मीटर या जूल ठीक है अगर दूसरी हम CGS यूनिट लेते है CGS यूनिट तो Newton की CGS क्या होती है Dine Centimeter या यह क्या होती है CGS में क्या यूनिट होती है Short name क्या होता है Arg 1 Joule is equal to 10 to power 7 Arg यह हमने आपको Dimension में बताया भी था जैसे 1 Newton is equal to 10 to power 5 Dine होता है उसी प्रकार से यह होता है Arg में एक हम Gravitational unit ले सकते है Gravitational unit Actually में force की होती है Force की क्या होती है KG force KG force meter और KG force को Newton में convert करने के लिए हम क्या करते है G से multiply कर देते है और that will become in Newton ठीक है तो यह अलग-अलग unit है अभी हम dimension की बात कर रहे थे और आप आपने बहुत जल्दी बता दिया था बेरी गुड हम बोलने वाले थे लेकिन हमने बोला नहीं फोर्स की डामेंशन क्या होती है कर आप कर आप और इंटू डिस्पेस्मेंट तो इसकी क्या हो जाएगी ml-square आप क्योंकि आप हम भी कम नहीं हम ऐसे लिखेंगे हम लिखते हैं ऐसे लिखते हैं तो यह इसकी dimension होती है ठीक है अब एक ट्री में वर्क क्या है एनर्जी है वर्क एनर्जी है एनर्जी की बहुत unit हो सी अर्की भी होती है अब जब electricity में जाएंगे तो electron volt भी होती है calorie भी होती है kilowatt hour भी होती है तो यह बात में बात की जाएगी अब लिखे work done by a variable force work done by a variable force work done by a variable force variable force तो actually हो क्या रहा है कि हम एक point से दूसरे point तक लेके body को जा रहे है लेकिन हम force constant नहीं लगा रहे है change हो रहा है force कम ज़्यादा हो रहा है ऐसे हो रहा है तो हम work कैसे निकालेगे देखे ध्यान से actually में हम इसके लिए graph का सारा लेते हैं और यहाँ पर एक mathematics की branch है calculus जो कि आपको 12th class में पढ़ाई जाएगी 11th में calculus का थोड़ा सा part differentiation है तो हम क्या करेंगे displacement और force के भी graph कीचते हैं यह displacement है S और यह force है F तो अब देखिए हमको यहाँ से यहाँ तक जाना है तो displacement तो हमने fix कर दिया क्योंको variable displacement तो होगा नहीं A से भी तक जाना है लेकिन हमने क्या किया ऐसे force लगाया कम ज्यादा लगाया हमने यह कैसा भी टेड़ा मेरा force लगा हुआ है और body को यहाँ से यहाँ तक displace किया यानि X1 से लेकर के X2 तक displace किया तो अगर मुझसे कहा जाए displacement क्या होगा तो आप कहेंगे वो तो X2 minus X1 होगा लेकिन मजबूरी है कि जब force अलग-अलग है तो हम work simply force into displacement नहीं लगा सकते तब हम क्या करेंगे देखो ध्यान से अभी आगी calculus में उसमें calculus यूज़ की जाएगी कुछ ज्यादा छोटा लिखा भी है अब लिखो बड़ा लेकिन कहो वो छोटा है DX है तेकिए एक्ट्वी वो डेल्टा X होता है आपको याद होगा instantaneous और average वहाँ पर instantaneous में हमने time को बहुत इसमाल लिया था हमने dt word यूज़ किया था अगर मैं ऐसा खीशता हूं यह माले force है तो यह आपका एक हलका सा straight line दिख रही है बिल्कुर सीधी बहुत छोटा आपने लिया तो यह rectangle बन गया यह rectangle बन गया तो इसके लिए आप कह सकते हैं कि force into displacement लेकिन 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 यह जो f माना है ना वो यहाँ पे तो change हो जाएगा अगर मैं यहाँ rectangle लेता हूँ तो यह f की value तो change हो जाएगी तो मैं इस f को bracket में x लिख देता हूँ मतलब यह है तो force लेकिन x का function है x का function बोले तो अलग-अलग position पे इसकी value कुछ हो सकती है ठीक है और into dx तो यह work कितना हो गया यह छोटी सी strip इस छोटे से displacement में यहाँ पर जो force था ना वो f नहीं था f तो था लेकिन वो किसपर depend कर रहा था उस location पे depend कर रहा था अब हमने क्या क्या इसमें बहुत सारे इस प्रकार से strip डाल दिये तो यह तो इसमाल वर्क हमने किया और जब टोटल वर्क निकालेंगे कहां से कहां तक जाने में ए से बी तक जाने में यह इसमाल वर्क डन इसमाल वर्क डन हो गया जब टोटल वर्क डन हम निकालेंगे टोटल वर्क डन तो हम क्या करेंगे इसको सिग्मा लगा देंगे अभी लिखेगा ने इसको सिग्मा लगाएंगे DW और ये टोटल वर्क हो जाएगा हमारी Mathematics इसी सिग्मा को Intrigal कहती है ये Mathematical Sign है देखो S के आकार का है ये इसको Latin भासा में Sign-N कहा जाता है Sign-N हमारे एक प्रफेसर साब ने बताया था हमने कहीं इसको सर्च नहीं किया उन्हीं की बाद बाबा में बताता हूँ उसको Sign-N कहते हैं ये Latin भासा का सब्द है वहां से ये सिंबल आया है सिग्मा ये Intrigal का Sign होता है ठीक है 12th क्लास में आप जाएंगे तो है Intrigal पढ़ाया जाएगा 11th में नहीं है और बता दिया जाए कि जो Calculus जो यूज हम कर रहे है ये Calculus पूरी जितनी Mathematics पढ़ोगे यहां से लेकर के बड़े क्लास इस तक उसमें कम से कम 50 से 60% केवल केलकुलस है केवल केलकुलस हर जगे अपली केबल है ठीक है और और इसकी जो खोच की थी वो हमारे साहब सर आईजाक न्यूटन साहब हाँ बहुत बहुत बढ़े जब हम में मिलेगे कभी हम उपर जाएंगे जब मुलाकात हमारी उनकी होगी तब हम उनको प्रदाम करेंगे अज़ा कुछ बच्चे जो फेल वेल होंगे वो तो जाके वहाँ उनको कहेंगे तेरी क्या बताऊं तुम्हीं न्यूटन आहीं अच्छा आइंस्टीन साहब सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि विकॉज आफ डैट परसं इंडिस रूम आयम हैंगवनेशी नेक्स रूम इन आयम हैंगवनेशी वरी स्माल कारिज आलसो देया तो उनी की वज़े से बढ़िया है आज अलनों साहब से हमारी जो है पहचान हो रही है तो रेस्पेक्ट है तो यह आपका वर्क हो गया सब्सक्राइब यह वर्क दन बाइदा जैरेबिल फोर्स अब ज़रा समझेगा जब आप सिग्मा लगाते हो ना और यहां पर आप लिखोगे इंट्रिकल यहां पर लिखोगे fx into dx तो जब यहां पर लिखते हो fx into dx i लिखते हो ऐसे और लिखते हो i varying from 1 to n ऐसा लिखते हो या x varying from x1 to x2 लिखते हो ऐसे लिखते हो ना सिग्मा में तो यहां पर भी लिमिट लगाई जाती है यहां पर lower limit x1 लिखेंगे अपर limit x2 लिखेंगे अब इसको solve नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसमें f की value अगर dv होगी function of x तब मैं integrate करूँगा otherwise इसको integrate हम नहीं कर सकते किसी दिन हम जब आपको ग्रेविटेशन पढ़ा रहे होंगे तो एक दिन हम mathematical physics पढ़ा देंगे क्या होती थोड़ा बहुत जान लिजीगा रेस्ट तो आपको mathematics पे मिलेगा ठीक है नोट करिए इसको ठीक है अब दो प्रकार के force होते हैं एक होता conservative force और एक होता non-conservative force तो लिखेगा conservative एंड वह फार्मूला होता भी वह नहीं कह सकते न एक्चुलिब इंट्रिकल के बहुत सारे formula होते हैं भई fx का मतलब f की वादी एक्स के टम में दिवी होगी तो अगर x to power n दिया होगा और x के respect पर integrate करोगे तो formula होता x power n plus 1 upon n plus 1 वह formula होते है बहुत सारे बहुत सारे नहीं बहुत सारे इस formula होते है हिंदी में अगर s लगा दे उसमें भी तो सारे इस formula होते है स्चिंता मत करिए आप आगे देख लोगे बहु सारी बुक्स आपको पढ़ने को मिलेंगे सिंगेस की और अर्यंत वर्यंत की पढ़ेंगे बहुत बढ़ा मजा आएगी आगे देखते हैं अब दो प्रगार के अब जड़ा समझेगा यह कंजर्वेटिव फोर्स क्या होता है हमने आपको एक टेबल दी फ्रिक्शन थे आउसमें बहुत सारा और हमने का बोडी को एक कॉर्णर से दूसरे कॉर्णर पर ले जाओ आप टेबल पर ऐसे घुमा के ऐसे ले गए हम सीधे ले गए ठीक है और ज्यादा वर्क करना पड़ेगा जो ज्यादा ज्यादा ज्यक्जग करेगा जो ज्यादा लंबा रास्तात है करेगा तो जिस फोर्स में वर्क डन जिस फोर्स में वर्क डन पाथ पर डिपेंड करता है not only initial and final position but also depends upon the path, तो that type of force is known as conservative force, ठीक है, तो लिखिये conservative force is the force conservative force is the force in which in which the work done the work done depends upon depends upon not only the initial and final position conservative force is the force in which the work done depends upon not only the initial and final position but also but also but also depends upon the path adopted by the body but also depends upon the path adopted by the body adopted by the body ठीक है, तो ये तो हो गया आपका conservative force, ठीक है, अगला लिखिये non-conservative force एक,एक,एक,एक,एक,ए एक,एक,एक एक,एक,एक,एक,एक,ः एक,एक,एक,शारी ये नान-conservative है ये नान-conservative है, अब लिखे एक conservative force, रहिए इस पर पास पर डेपेंट करता है, conservative force लिखे, the force in which the work done depends upon the initial and final position of the body depends upon the initial and final position of the body not on the path adopted not on the path adopted by the body is called conservative force is called conservative force अब एक्जाम्पल लिखे, fractional force is the non-conservative force fractional force is non-conservative force practically भी आप कह सकते हैं भाई कही पर friction है माले किसी सदक पर बहुत सारा friction है बहुत खुर्दुरी है तूटी टाटी रोड है तो आप कोसित करेंगे शार्ट कट निकल जाएं क्योंकि friction होनी की वज़े से आपको जो force लगाएंगे आपको वर्क ज्यादा करना पड़ेगा ठीक है एंड ग्रेविटेशन फोर्स इजा conservative force अब देखिए फ्रिक्शनल फोर्स नान कंदर्वेटिव होता यह तो प्रेक्टिली हम जानते ठीक है लेकिन ग्रेविटेशन फोर्स चंदर्वेटिव होता इसको मैंथ्यमेमेटिकल नले आत्र एक gathering के प्रोब टैट-डैट-ढेट-ब्रैट-ब्रat है इस अध्यसा यह मिदा कंदर्वेटिव ए यह कंदर्वेटिव मुड़ेटिपी इस कंदर्वेटिव 2 अब ज़िएगा मैं क्या करूंगा मैं एच हाइट पर जा रहा हूं तीन चार रास्ते तै करता हूं मैं सीधे एच हाइट पर चला जाओंगा मैं स्लोप के सारे चला जाओंगा मैं स्टेर्स बलाके चला जाओंगा और मैं रस्ती बांद के जिग जैग मोशन पर जाओंगा और हर जाना एच हाइट पे है, मुझे माल लिया कट़रा से वैस्वरदी, माता वैस्वरदी के मंदिर जाना है, वो सीधे हाइट हमको दिख रही है, ठीक है, हम सीधे विल्कुल ऐसे हाइट पर पहुंच जाएंगे होच नहीं पाएंगे माल लेते माल लें क्या दिक्त है एक होता हम ऐसे मंदिर के उस पर लगाएंगे कट्रा से एक सीड़ी और ऐसे सीधे चड़ जाएंगे स्लोप के सारे तीसरा होता जीने के सारे चड़ जाएंगे एक होता एक स्टेर्स होते हैं ना स्टेर्केस कहते हैं क्या कहते हैं स्टेर्केस होता ना लेडर नहीं स्टेर्केस और एक होता है हम जिग जैक पाथ पर जाएंगे ठीक है तो लिखें फर्स्ट केस to go to the height h by the straight path to go up to height h by the straight path पहला केस straight way हम जा रहे हैं straight way in upward direction जा रहे हैं in upward direction जा रहे हैं जरा समझने की कोशिस करो सवधान देखो ध्यान से पहला केस मैं A point से B point तक जा रहा हूं जा रहा हूं h height पर ही जब मैं कहीं पर था तो मेरा weight नीचे काम कर रहा था और मुझे h height तक जाना था तो हमने work कितना करना पड़ेगा mg h पहला work आ गया लिखिए आपको जीब नहीं लग रहा कि mg h गलत है माइनस mg h होना चाहिए mg नीचे काम कर रहा displacement उपर की ओर है theta 180 degree है ओ ऐसा लग रहा है ना है क्यों तो mg नीचे लग रहा है और जा उपर की तरफ रहे हो तो theta 180 नहीं हो गया नहीं 180 हुआ मतलब mg नीचे displacement उपर theta 180 नहीं है ना तो माइनस होना चाहिए ना थीटा 180 कॉस 180 माइनस न होता है पले ये बताओ ने आप बताओ 180 नहीं दिख रहा है तो आप बताए क्या दिक्कत है क्या इस वेट से जा रहे हो अर्थ आपको mg फोर्स से नीचे खींच रही है आप उतनाई फोर्स अपोजिट लगा करके उपर जा रहे हो भई तो यू आर नाट गोइंग अपवर्ड विद इस विद इस फोर्स यू आर एप्लाइंग दे सेम फोर्स इन दा अपोजिट डिरेक्शन f-dash that is also equal to mg तब आप एक constant velocity से जा रहे हो अगर आपने ज्यादा फोर्स लगा दिया होता तो आप excellent हो जाते मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि कभी कोई लोग confuse कर देते हैं आपके हां होना चाहिए उले हां सबने तो नहीं बताया उले हां कि विदा स्लोप विदा स्लोप या बाई स्लोप लिखे बाई स्लोप में की एंगल थीटा थीटा विदा हरिजंटल कि अब हम जा रहें बाई स्लोप मैं जा ए से बी तक ही रहा हूं ज़रा देखो ध्यान से मैं जा ए से बी तक ही रहा हूं हाइट ही है ठीक है लेकिन मैं यहां थोड़ा सा दूरी पर यहां से ऐसे जा रहा हूँ यानि मैं C से चला हूँ थीटा एंगिल पर पहुंचा एची हाइट हूँ अगर यहां पहुंचने बाद कोई हमसे कह दे कि आप अर्थ से कितने हाइट पर है तो हम कहेंगे एच साइट पर थे आप कहां से चले ग्राउंड से चला था में पॉइंट चलने का अलग हो सकता है जब आप यहां पर थे यहां पर थे इधर देखो तो आपका वेट नीचे एक्ट कर रहा था कि आप इस वेट के अगेंस जा रहे थे नई हम तो इधर जा रहे थे तो हम जहां पर स्लोप में थे यह थीटा था तो इधर की और एक लग रहा था mg साइन थीटा और इधर की और लग रहा था mg कॉस थीटा तो एक्चुली हम तो C से भी तक जा रहे थे ना तो C से भी तक हम जा रहे थे तो हमें नीचे कौन खींच रहा था Mg sin theta तो actually हमने जो work किया है न यहां लिख रहा हूं मैंने W2 work किया है तो force हमने क्या लगाया है Mg sin theta और into displacement क्या मेरा है C से भी तक है तो C into B CB sorry MG sin theta यहां क्या निकलेगा perpendicular upon hapt news AB upon CB तो यह आएगा AB upon CB into CB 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 cancel out तो MG into AB is H W2 हमने कितना work किया है उतना ही किया है जितना सीधे जाने में किया था तो अब देखे मैं क्या ground से H height पर हूँ मैंने path change कर दिया लेकिन मेरे जो किया गया work है वो इनिशिल और final position पर depend कर रहा था case 3 लिखिए इसलिए इसलिए वो सीधे नहीं जाता है इसलिए अपना तो satellite ले जाते और सीधे ले जाते है satellite सीधे ले जाते हैं कि एक तो एक तो बहुत सारा friction न लगे उसके उपर है वो ऐसे ले जाते हैं थीटा एंगल से इसलिए ले जाते हैं और बाद में उसको सीधा कर देते हैं थीक है नहीं मुझे ऐसे मालूब है चुकि पहली बार अभी कुछ दिन पहले हम बैठे थे बैचांस एक ऐसा आ गया अभी मैं एक हपते के लिए छुट्टी भी गया था ना तो मेरे भतीजे का बड़े था तो वह हमको ले गया था देरादून से केदारनाथ बद्रीनाथ गया थे तो पहली बार बैठा था मैं तो अच्छा लगा था उसने का बड़े मौसा वहां मनाएंगे तो हमका चलो चलते क्या दिक करते तो पहुंच गये बाबाबा केदारनाथ ने बुला लिया तो तब लगा हाने प्लेन ऐसे चलता है ऐसे इसलिए मैंने हाँ बोल दिया आधसे अंडर्वाइऩ में मना कर देता है केस्थी लिखिए टिवी गो बाई स्टेरकेस Besch गोवाई एस्टेरकेस अब मैं staircase लेता हूँ third point क्या है by staircase by staircase जड़ा समझ येगा देखो इधर ये आपकी छट है हमको A से B तक ही जाना था देखो द्यान से ये h height है ये first है देखो पहला जो stair है उसकी height है h1 ऐसे चड़े है ना तो कितना वर किया हमने W-MGH1 फिर जीना ऐसे गुमुणा अब मैं बड़े mall में चलना हूँ जहाँ जीना ऐसे भी जाता है हमारे घर में तो पतले जीने होते हैं ऐसे रखते हैं आईसे रखते हैं लेकिन बड़े बड़े mall देखा आइसे चलना पड़ता थो जाए फिर एक इसे चलते हो अब मैं इधर गया दूसरे जीने में तो यहां कितना वर करना पड़ा हमको क्यों क्यों मेरा वेट नीचे क्यों काम कर रहा था और हम जाए इधर रहे थे तो जीरो हो गया फिर दूसरा हम गये H1 लिए कि रमजी यहां करना पड़ा थिर 0 फिर चुआ टंग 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 हम ने ऐसे ए इन स्टेर चड़े तो हम ने टोटल वर कितना क्या in two एन यह हमारा w3 आया किसे 1 की हाइट हज्वन पर tu टोटल होगा एंजी एच डवलू थी यह तीसरा केस है यहां लिख देंगे वेर एन एच वन इस इकोल तो एन इस इकोल एच देरा एन स्टेरकेस इच आफ हाइट एच वन यह हाइच वन यह यह वाली नहीं यह जहां रखेगा तो अब बताएं यह तीसरे केस में भी हम को वर किस नहीं करना अपड़ा अब मैं जिग जैक पाथ से जाता हूं फोर्थ केस रिखिए रेन वी गो बाई जिग जैक पाथ देखो जिग जैक पाथ में क्या करें देखें ध्यान से यह एच हाइट पर जाना था यह ग्राउंड थी है ना और यह पाथ ऐसा था देखो उबर खाबर पाथ है तो देखो ज्यान से हमने चोटी सी हाइट यहां ले ली यह डी अच है ना और हमने जो वर्क किया हो कितना क्या एम जी इंटू डी अच वह डिल्टा एच और ऐसे थोड़ा ओ डी अच डी अच डी अच डी अच और लगा दिया सिगमा यह हो गया डबलू फोर यह फूर्थ केस था बाई जिग जैक पाथ जिग जैक पाथ जैक कहते ना जड़े जी होगे तो तो मैं कर देता हूं एम जी इंटू सिगमा डी अच तो सिगमा डी अच को एच मान सकते हैं एम जी अच डबलू फोर यह जरा चारों को कॉंपाइल करिये चारों को देखे हमारे रास्ते अलग-अलग थे लेकिन मंजी लेग थी है यह तो एक डायलाग हो गया रास्ते तो ये हो गया वर्क